हम तो जानना चाहेंगे कि और कितना सबूत प्रधानमंत्री को चाहिए कि मणिपुर के मुख्यमंत्री को अपने पद से इस्तीफा देने का आदेश प्रधानमंत्री दे, और कितना समय चाहिए प्रधानमंत्री को, और कितना सबूत चाहिए, और कितना प्रमाण चाहिए कि किस प्रकार से मणिपुर की सरकार, मणिपुर की मुख्यमंत्री विफल रहे बच्चों को बचाने के लिए, महिलाओं को बचाने के लिए। हमने देखा कि मई महीने में कैसे महिलाओं को बचा नहीं पाए, ये बच्चे जुलाई में इनका अपहरण हुआ, जुलाई में इनको नहीं बचा पाए। पिछले कुछ हफ्तों में हमने ये भी जाना कि आप बच्चों को छोड़िए, महिलाओं को छोड़िए, आज तो आर्मी का जवान भी सुरक्षित नहीं है। एक आर्मी के जवान को अपहरण कर कर उसको मारा गया। एक सर तो कॉम 41 इयर्स के, जब उन्होंने लीव पे थे अपने परिवार के साथ, तो उसको किसी ने अपहरण करके एक गाड़ी में ले जाकर उनकी हत्या कर दी। आर्मी का जवान के साथ साथ हमने ये भी जाना कि एक पुलिस इंस्पेक्टर को आज वो भी सुरक्षित नहीं है। एक पुलिस इंस्पेक्टर को एक स्नाइपर के द्वारा उसको मारा जाता है। ये स्थिति है मणिपुर की। तो ना जवान सुरक्षित है, ना पुलिस कर्मचारी सुरक्षित है, ना महिला सुरक्षित है, ना बच्चे सुरक्षित है। और प्रधानमंत्री मोदी जी अपने, अपने ही वाहवाह में मस्त हैं। अब स्वयं के छवि को लेकर वो मग्न है। वो अपनी छवि के माया जाल में ऐसे फंस चुके हैं कि देश की वास्तविक स्थिति उनको दिखाई नहीं दे रही। हम तो ज-, जानना चाहेंगे कि और कितना सबूत प्रधानमंत्री को चाहिए कि मणिपुर के मुख्यमंत्री को अपने पद से इस्तीफा देने का आदेश प्रधानमंत्री दे, और कितना समय चाहिए प्रधानमंत्री को, और कितना सबूत चाहिए, और कितना प्रमाण चाहिए कि किस प्रकार से मणिपुर की सरकार, मणिपुर की मुख्यमंत्री विफल रहे बच्चों को बचाने के लिए, महिलाओं को बचाने के लिए। हमने देखा कि मई महीने में कैसे महिलाओं को बचा नहीं पाए, ये बच्चे जुलाई में इनका अपहरण हुआ, जुलाई में इनको नहीं बचा पाए। पिछले कुछ हफ्तों में हमने ये भी जाना कि आप बच्चों को छोड़िए, महिलाओं को छोड़िए, आज तो आर्मी का जवान भी सुरक्षित नहीं है। एक आर्मी के जवान को अपहरण कर कर उसको मारा गया। एक सर तो कॉम 41 इयर्स के, जब उन्होंने लीव पे थे अपने परिवार के साथ, तो उसको किसी ने अपहरण करके एक गाड़ी में ले जाकर उनकी हत्या कर दी। आर्मी का जवान के साथ साथ हमने ये भी जाना कि एक पुलिस इंस्पेक्टर को आज वो भी सुरक्षित नहीं है। एक पुलिस इंस्पेक्टर को एक स्नाइपर के द्वारा उसको मारा जाता है। ये स्थिति है मणिपुर की। तो ना जवान सुरक्षित है, ना पुलिस कर्मचारी सुरक्षित है, ना महिला सुरक्षित है, ना बच्चे सुरक्षित है। और प्रधानमंत्री मोदी जी अपने अपने ही वाहवाह में मस्त हैं। अब स्वयं के छवि को लेकर वो मग्न है। वो अपनी छवि के माया जाल में ऐसे फंस चुके हैं कि देश की वास्तविक स्थिति उनको दिखाई नहीं दे रही।